नवस्कार आधाव गुडिम्निंग सच्छेगाल दोस्तों मैं हूँ मनुदर और मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मैं सभी का क्यार मग्दम करती हूँ देश को तोड़ने वाली ताक्ते जो होती है देखो कहां-कहां बैठके अपरेट कर रहे हैं अपनी एक्टिविटीज को उनके निशाने पे केवल नुपुर शर्मा ही नहीं है मुलाइम सिंग् यादव की बहु और बीजेबी निता अतना यादव के साथ साथ सांसाथ प्रग्या ठाकुर भी उनके निशाने पे है क्यूंकि अतना यादव और प्रग्या ठाकुर को जान से मारने की धमकी मिली है। यह बड़ा खुलासा, उन अजन्जीन ने किया है, जिनको इस काम के लिए लगाया गया था, कि वो देखें के धमकी कहां से आई हैं। दोस्तों, आप बड़े हैरान होंगे, आप इमेजिन कर सकते हैं कि उन्हें, ये धमकी कहां से मिली है ये धमकी उनको दुबई से मिली है और वो नमबर भी टेस हो गए है अच्छा माना कि नुपर को धमकी मुहमाशाब के χिलाब टिपणी करने के बाद मिली है लेकिन अरपड़ा यादब और प्रग्या ठाकुर को धमकी क्यों मिली है यह आप सोच सकते अब बताइए क्यों मिलिये, यह जो विदेशों में बैठे लोग हैं, कि यह सोचते हैं कि हम वहाँ पे बैठे बैठे, भारत को अपने रिवोर्ट से चला सकते हैं, यह भूल जाएं कि वो ऐसा कभी नहीं कर सकते, वो ऐसा कभी करने की सोचे हैं ना, क्योंकि ऐसी एजन्शीज हैं भारत के पास हमारे पास जो हर चीज़ पर नजर रखे हुई हैं और मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो के जरीए आप जान सकेंगे कि भारत विडियो दिगर्दिविदियां कैसे कैसे ऑपरेट हो रहे हैं और अलगावादी जो ताक्ते हैं उ उत्तरपरदेश में भीते दिनों मुलाहिम सिंग के बहु और बीजेपी की निता अर्पना यादव को जान से मानने की धंकी दे गई थी इसके बाद पुलिस ने एक मामला दर्स कर लिया उसकी जाज करनी शुरू करती इसके कुछ दिन के बाद ही मद्देपरदेश के भु बीजेपी शांसत साध्यू प्रग्या ठाकुर उन्हें भी जान से मानने की धंकी मिलती है अब अर्पना यादव और बीजेपी शांसत को मिली धंकी को लेकरके सुरक्षा अजनसियों ने जांच में एक बड़ा खुला सकिया है सुरक्षा अजंसियों ने अपनी जांस के अधार पर ये बताया कि जिस नंबर से अर्पना यादव को धमकी दी गई है उसी नंबर से दुबई से इस कॉल के लिए वर्चुल प्राइविट नेटवर्क सिस्टम का इस्तवाल किया गया था और ये धमकी का जो नंबर यूज किया था उसको वाट्सेप के जरीए यूज किया नॉर्मली यह सुचा जाता है कि वाट्सेप पे जो कॉल होती है वो कॉल ना तो ट्रे कैस वजाता है दोस्तों मैं आपको बता दू कि वाट्सेप कॉल के जरीए अतना जादों को बहत्तर गंटों के अंदर एके 47 से हत्या करने की धमकी लिए गई थी और उसके बाद कॉल पे काफी अपशब्दों का भी प्रियोक किया गया था उनके लिए बुरे शब्दों का बुरे शब्द इस्तवाल करके उन्हें अपमानित करने की कोशिश की गई थी इस धमकी के बाद गौदम पली थाने में कई धाराओं में एक मामला दर्श किया गया था और वहीं बीजीबी सांसर ठाकुर प्रग्या ठाकुर भी वर्टसप कॉल के जरीए ही उनको भी धमकी मिली थी और इसके बाद कई धराओं में केज दर्श किया गया था और जो एजन्सीज जो हमारे स्रक्षा एजन्सीज इस काम में लगी हुई थी उन्होंने इसका पड़क शेप कर दिया और यह पदा कर लिया कि यह धमक्या किस देश से मिल रही थी कहां बैठे लोग किस त उन्हें जान समाने की धंकी दे रहते हैं तो दोस्तों आपको यह मेरा कंटेंट कैसा लगा आप मुझे मेरे कॉमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आया हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सकाइब भी कर सकते हैं यह वीडियो गर आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए जैन जै भरत